Lead from reality to the truth, lead from reality from the truth, ये जो है टाइटल है आज के स्पीकिंग ट्री एडिटोरियल का। Sometimes three short lines can pack quite a punch, as in the uh, Brihad Aranyaka Upanishad 1328. Asato ma sadgamay, tamaso ma jyotirgamay, right? Mrityorma amritam gamay. Lead me from reality to the truth, lead me from the darkness to light, may I be led from death to immortality, right? तो ये इस <clears throat> सूक्ति का मतलब है इंग्लिश में, असतो मा सद्गमय, lead from reality to the truth, तमसो मा ज्योतिर्गमय, तमस का मतलब ही अंधकार है, lead me from darkness to light, and मृत्योर्मा अमृतम गमय, मृत्यु और अभी हम मृत्यु की बात कर रहे थे, वो डेथ है, और अमृत, अमृत इज इमॉर्टल, जो न मरे। तो साफ साफ शब्दों में यहां पे आपको समझ आ रहा है, संस्कृत और इंग्लिश दोनों। असत, reality in the first line refers to all we perceive with our five senses. We may look at varied designs of jewelry, but without the underlying gold as their true essence, they are devoid of independent existence. This is pure Vedantic view. बहुत ही प्यारी सी लाइन। अब रियलिटी क्या है, जिसके बारे में हमने पहले भी बात करी है कि our eyes can see only the VIBGYOR range, वो सिर्फ उतनी हमारी आंखें देख सकती हैं। तो इसका क्या मतलब कि हम जो भी कुछ देख रहे हैं वो बहुत ही लिमिटेड है, बहुत कुछ ऐसे है जो हमारी देखने की क्षमता से बाहर है, लेकिन हम जो देखते हैं उसी को रियल मान लेते हैं और उसको साफ साफ क्या, पहले उसी को असत कह रहा है, वो असत्य चीज है। Reality in the first line refers to all we perceive. हमारे परसेप्शन से क्या लेना देना, आप किसी चीज को कैसे परसीव करते हैं, हर इंडिविजुअल किसी चीज को कैसे परसीव करता है, ये उसकी परसेप्शन की एबिलिटी पे, क्लैरिटी ऑफ परसेप्शन पे, उस पर डिपेंड करता है। आप किसी के बारे में भी राय शुमारी करते रहें तो जैसे ये ट्रोल ब्रिगेड है, कोई भी हो, ये उसको ट्रोल करते हैं, उस ट्रोल से उस इंसान को अगर वो सही मायने में देखे बुरा डेफिनेटली लगेगा कि जैसे सेलिब्रिटीज को बहुत दिक्कत होती है, परेशानियां होती हैं, जो पब्लिक डोमेन में है उनको होती हैं, वो सुनाने वाले से क्या ही फर्क पड़ता है। अब उसके पास ताकत आ चुकी है, इंटरनेट है, जितनी बुद्धि है वो वहां पे उगल रहा है वो बेचारा, तो उससे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाना कि अच्छा इन्होंने ऐसा कहा, उन्होंने ऐसा कहा, वो उनका अपना परसेप्शन है, उसका आपकी वास्तविकता से कोई खास लेना देना नहीं होता। एग्जाम्पल बड़ा प्यारा दिया है कि हम ज्वेलरी की अलग अलग डिजाइन्स को जरूर देख सकते हैं, लेकिन सत्य क्या है? सत्य तो उसके अंदर का गोल्ड है, उसी गोल्ड को शेप दे करके आपने अलग अलग ज्वेलरी बनाई है। तो they are devoid of independent existence. Devoid का मतलब, वाइड का मतलब ही खाली होता है, यानी वहां पे they are devoid of independent, उनका कोई अपना इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस उन ज्वेलरीज का नहीं होता। वो ज्वेलरीज बनी कैसे हैं? वो बनी है गोल्ड से, और ये प्योर वेदांतिक व्यू पॉइंट है।
Therefore we have two truths, one relative, contingent, the other unconditional, independently existing and ultimate, called Sat. उसी को सत्य कहा गया है, उसी एक को सत्य कहा गया है जो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्टिंग है और अल्टीमेट ट्रुथ है, वो वो अनकंडीशनल है। और दूसरा वो कि जो हमारे जीने के लिए हमें चाहिए, जिसको रिलेटिव या कंटिंजेंट कहा है। रिलेटिव ट्रुथ कॉल्ड माया, आपको ध्यान में होगा मैंने ये शब्द का इस्तेमाल आई थिंक दो सेशन पहले किया था कि हम जो भी कुछ देख रहे हैं इसीलिए उसको माया कहा जाता है वैदांतिक व्यू पॉइंट में। और ये ऐसा नहीं सब मोह माया है, फीलिंग वाली मोह माया नहीं, ये फैक्चुअल बात है जिसको हमने अपने सेंस ऑर्गन वाले एग्जाम्पल से समझा था कि भाई सभी लोग एक चीज को अलग अलग व्यू पॉइंट से देख रहे हैं, वो उनका उनका व्यू पॉइंट है। Life is nothing but the projection of your view point. आप जैसा, और सबकी अपनी लिमिट्स हैं, देखने की क्षमताएं हैं, तो इसीलिए उसको माया कहा जाता है। The play house of the infinite forms is deceptive as well as unreal. ये माया खेल रही है इसीलिए, क्योंकि उसमें तो फॉर्म्स का कोई लिमिट होने ही वाला नहीं है ना। इतनी सारी दुनिया, इतने सारे लोग, सब अपने अपने तरह से प्रोजेक्ट करो तो वो रियलिटी नहीं है, ये उनका प्रोजेक्शन है। The second line asks for the liberation from avidya, the darkness of tamas, unknowing of the jyoti, inner light. The enlightened awakening state is a process where the opening of the jnana chakshu, eyes of wisdom, breaks through the veil of maya and perceives sat. वही अस्तोमा सदगमय जो था कि सेकेंड लाइन लिबरेशन फ्रॉम अविद्या से बात कर रही है, और अविद्या का यहाँ पे मतलब क्या है, उसी को द डार्कनेस और तमस कहा, unknowing of the Jyoti, inner light. हमेशा से इनर एस्पेक्ट की ही बात होती, क्योंकि life is nothing but the inside out process. अंदर से जैसे हो गए बाहर से वो दिख ही जाएगा। हमारी दिक्कत यह है कि इनर वाला कुछ हम सोचते हैं बाहर से हम मास्किंग कर लेंगे, लीपा पोती कर लेंगे, कैसे पता लगेगा, वो पता लग जाता है, राइट। तो <laughs> उसी की बात यहाँ पे हो रही है। आपको तो अच्छे से पता होता है, सामने वालों को पता लग जाता है, जो अगर थोड़ा सा भी अगर चेतना का स्तर उसका ऊंचा है तो। The enlightened awakening state is a process where the opening of the jnana chakshu, eyes of wisdom, breaks through the veil. अब ये व्हील भी बड़ा प्यारा शब्द है, व्हील ऑफ माया। व्हील का मतलब नकाब, जो एक मास्किंग थी माया की, और वो हट जाती है उसके जरिए, मतलब आप देखते हैं breaks through the veil of maya and perceive sat, और उसके बाद उसको सत्य का परसेप्शन होता है। व्हील में वी ई ए एल भी एक वर्ड आता है, व्हील। ये क्या होता है? ये होता है फ्लेश ऑफ काफ, जो बछड़े का मांस होता है ना, उसको व्हील कहते हैं। The contrast between Asat and Sat is that the former is caught in the web of Maya's multiplicity, whereas Sat sees the underlying unity, oneness. While Asat is caught in the diversity of jewelry forms, Sat knows all is gold. कितनी अच्छी एनालॉजी है यहाँ पे। और फॉर्मर और लैटर आप ये एडजेक्टिव में पढ़ते हैं, पहला वाला और दूसरा वाला। तो कह रहा है कि कॉन्ट्रास्ट जो है असत और सत के बीच में वो क्या है कि former is caught in the web of Maya's multiplicity. असत्य जो है वो आपको मल्टीपल फॉर्म्स में नजर आएगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि ज्वेलरीज हैं। लग सकता है अच्छा ये वाली ज्वेलरी है, ये वाली ज्वेलरी है, या आप उसको रिंग बोल लो, अच्छा गले वाला है तो पैर वाला है, हाथ वाला, अलग अलग वैरायटीज। आपको लग रहा है कि ये सत्य है, वो सत्य नहीं है, उसका अंडरलाइन क्या है? अंडरलाइन तो गोल्ड ही है वो। तो असत्य बिल्कुल ऐसे ही होता है, लगता है कि इतने सारे तो हैं, लेकिन whereas सत सीज अंडरलाइंग यूनिटी, उसको पता है कि अंदर तो एक ही है और वो वननेस है। While asat is caught in the diversity of jewelry form, sat knows all is gold. सब तो गोल्ड ही है, वही एक है जो अपने आप को वेरियस फॉर्म्स में मैनिफेस्ट करता है। हमें लगता है कि ये वेरियस हैं, बट है तो वो एक के ही अलग अलग रूप। When you see through it, you can enjoy it without getting caught up in it. But this does not imply indifference or forsaking all that the world has to offer, rather an invitation to a deeper and more meaningful engagement. अब बस यही होता है ना कि जैसे ही लोगों को ये ज्ञान होता है, कहते हैं फिर क्या करें, सब छोड़ दें क्या, हिमालय पे चले जाएं क्या। तो ऐसे लोगों के लिए बात हो रही है जो सही मायने में स्पिरिचुअल लोग होते हैं, बिकॉज ये सारे स्पिरिचुअलिटी बेस्ड आर्टिकल्स हैं जो ज़्यादातर लोगों को पल्ले नहीं पड़ते, फिलोसफी बेस्ड। उनको ये लग रहा होता है कि नहीं, स्पिरिचुअल आदमी ज़्यादा खुशी में रहता है, and spirituality has nothing to do with you know going to your worship places, या कोई किताब आपने पढ़नी है, या यहाँ पे जा करके आप रोज पूजा करते हो, यानी आप कभी ना गए हो अपने सो कॉल्ड धर्म के धार्मिक स्थल पे, या कुछ रटा ना हो आपने, कोई किताबें ना पढ़ते हो, तो भी आप स्पिरिचुअल हो सकते हैं। तो और स्पिरिचुअल आदमी के अंदर एक गहराई होती है और वो ज़्यादा इंजॉयमेंट में चलता है। बहुत सीधी सी बात है कि जो चीज़ गहराई से जुड़ी होगी वो अब सोर्स में होगी ना, सोर्स से उसको कुछ मिल रहा है। जैसे पौधे का एग्जाम्पल लो तो उसकी जड़ें अगर गहरी हैं तो उसको सारा पोषण अंदर से मिल रहा है, और जैसे ही वो पोषण खत्म होता है, जैसे पत्ता जब सूख जाता है, पत्ता जो है किसी भी पेड़ का, जो लीव्स है वो नीचे गिर जाती है ना, और फिर तुम उसको लीव्स को पेंट मारो, नहीं नहीं इसको ग्रीन रखना है। आम आदमी की जिंदगी ऐसी है, अपने सेंटर से टूटा हुआ, कभी इधर कभी उधर, लेकिन बाहर से मास्किंग करके वो ताजा रख रहे हो। लेकिन अभी भी वो जिंदा इसीलिए रह पाते हैं बिकॉज अंदर से है। एक बार वो प्राण शक्ति निकल जाती है तो फिर उसी को मिट्टी कहा जाता है, जो हीप ऑफ द बॉडी थी, जिसको बहुत चमकाया था हमने। तो but this does not imply indifference. इसका ये मतलब नहीं कि आप इनडिफरेंट हो जाओ, एपैथेटिक हो जाओ, कोई फर्क ही नहीं पड़ता, सब तो दिख ही रहा है कि सब वही एक है, वो अलग अलग फॉर्म्स में है, तो कम से कम दिख तो रहा है तो मैं फर्क तो नहीं पड़ेगा। बाकियों की तरह तुम एंजॉय तो करोगे, एक अलग तरह के एंजॉयमेंट में रहोगे कि देखो क्या चल रहा है, कैसे चल रहा है। और दुनिया में जो भी लोग इस दुनिया को ऑपरेट कर रहे हैं उनके पास ये सेंस होती है।
इसीलिए मुकेश अंबानी के पुत्र अनंत अंबानी, अगर आपको याद हो, आई थिंक वो फोर्टी एजीएम था उनका एनुअल जनरल मीटिंग, और शाहरुख खान के साथ वो खड़े थे और किसी सवाल के जवाब में अनंत अंबानी ने ये कहा कि मैं टीवी नहीं देखता। आपने भी शायद देखा वो क्लिप। तो वो टीवी नहीं देखेंगे, वो हमारे लिए बनाएंगे जियो, वो मैच भी फ्री करेंगे, तुम आईपीएल देखो, तुम फिल्में देखो फ्री में, तुम्हारा फ्री में कितना कुछ कट रहा है तुम्हें कुछ नहीं पता। तो यही होता है। ये बहुत परफेक्ट अचानक से दिमाग में पॉपअप हुआ। बड़े लोगों की की जीवन शैली, जीवन जीने का तरीका, पढ़ने का तरीका बिल्कुल अलग होता है। आम आदमी को वो झुंझुना पकड़ा देते हैं। मैं देखता हूं अपने सोसाइटी के अंदर भी वो जो डिलीवरी बॉयज होते हैं, अगर कभी लिफ्ट में नजर आ रहे हैं वो सामान, बट वो फोन पे लगातार रील देख रहे हैं, पकड़ा दिया एक झुंझुना। अब उनका जीवन कहीं आगे नहीं बढ़ने वाला, बिकॉज दिमाग तो लगातार एंगेज, उनको पता है एक नौकरी मिल गई उसी पे चल रहा है, वो अपने पे भी फोकस नहीं कर पाएंगे बिकॉज कंटिन्यूअसली आपका जो अटेंशन है वो ड्रेन हो रहा है। तो उन्होंने झुंझुना आपको दे दिया, अब आप उसमें फंसे रहिए, और उनको और कैसे कैसे झुंझुना देना है, कैसे बदलना है वो जानते हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि दुनिया में एक परसेंट लोग बाकी के नाइन्टी नाइन परसेंट को ऑपरेट करते हैं। उन एक परसेंट की जीवन, उनका जीवन अलग होता है, वो आपके लिए सारे ट्रैप। तो ये सब आपको भी दिखने लग जाता है, इसी की बात है यहाँ पे। ये आप बेवकूफ नहीं रहोगे। आप गलिबल नाइफ सिंपल्टन जो लिखा था ना, मासूम लोग जो ज्यादातर चीजों पे फंस जाते हैं, आप ऐसे नहीं रहोगे। तो अलग लेवल की एक एंजॉयमेंट आपको मिलती, वही यहाँ पे लिखा है, forsaking all that world has to offer, rather an invitation to a deeper and more meaningful engagement. आप और गहराई से उस चीज को समझ रहे हैं, उसकी पूरी साइकी को समझ रहे हैं, आप सिर्फ सतह पे नहीं है। The third line differentiates mortality from immortality. Here we need to get the help from the Chandogya Upanishad number 724.1, where verily the infinite is the same as the immortal, the finite is the same as the mortal. Right? तो verily where root word है, right, जिसको हम truly कहते हैं, और where का मतलब ही truth होता है actually. The meaning of this root is what? That is truth. Where, यहीं से verify, verification, veracity, veracious, our, verisimilitude, बहुत सारे शब्द आते हैं। तो the third line differentiates mortality from immortality, where verily the infinite is the same as the immortal. अमर की जब हम बात करते हैं तो इनफाइनाइट है। जब हम ये सुनते हैं कि आत्मा अजर और अमर है, वो एनर्जी फॉर्म है जो फिजिकल फॉर्म में अलग अलग फिजिकल फॉर्म में आती है, तो बिल्कुल वही है। अब उसको रिलेट कर दिया ना कि जो इमॉर्टल है वो गोल्ड की तरह है, वही मेन तत्व है, और वो अलग अलग फिजिकल फॉर्म में आएगा। तो आत्मा जो है वो अजर और अमर है। जो आ, जो आप आ, संस्कृत का कौन सा श्लोक है वो क्या ध्यान में आ रहा है?
नैनम दहति पावक, तो ना तो आग जला सकती है ना हवा सुखा सकती है, तो वो उसी के लिए कहा गया, वो एनर्जी फॉर्म है, वो एनर्जी एक से दूसरा रूप धारण कर लेगी, रूप धारण करेगी। तो verily the infinite is the same as the immortal, the finite is the same as the mortal. जो, अम, जैसे जो भी चीज़ पैदा हुई है उसको मरना है तो वो फाइनाइट है। Though they might seem the same, the difference between infinity or eternity and the everlasting lies in time. Everlasting means extended time, whereas eternity is beyond time, non-temporal. The aspirant here asks to be saved from death, which is the end of life in time, to a state of timelessness, where the spirit resides all the time, yet infinity always exists also in each present moment. अब यहाँ पे देखो जो शब्दों में फर्क है उसको समझाने की कोशिश करी गई है कि हमें लग रहा होता है कि they might seem the same, same same ही लग रहे होते हैं, but infinity, difference between eternity और इन्फिनिटी में क्या है, and everlasting lies in time. जो चीज एवर लास्टिंग है, ये सब समय के रेफरेंस में ये तीनों शब्द इस्तेमाल होते हैं। Ever lasting means extended time, कि भाई एवर लास्ट करेगा, लंबे समय तक चलेगा वो। Whereas eternity is beyond time, जो चीज इटर्नल जिसको हम कहते हैं शाश्वत, जो समय से भी परे है, इसको टाइमलेस कहा जाता है, non temporal. The aspirant here asked to be saved from death, which is the end of life in time. तो इन्फिनिटी इटर्निटी जो है वो सिमिलर मतलब है, क्योंकि जो चीज इनफाइनाइट है वो इटर्नल है, तो उसको आपने लिमिट ही नहीं किया, वो चीज टाइमलेस हो गई। और जो चीज एवर लास्टिंग है, तो इटर्नल और एवर लास्टिंग में फर्क है यही कि जो चीज इटर्नल है या इनफाइनाइट है वो टाइमलेस है, टाइम से भी परे है, शाश्वत जिसको कहा जाता है, जबकि जो एवर लास्टिंग है वो लंबे समय तक लास्ट करेगा, थोड़ा टिकाऊ होगा, ड्यूरेबिलिटी उसमें ज्यादा होगी, ये वाली कहानी है। तो the aspirant here asked to be saved from death, which is the end of life in time, to a state of timelessness, right. इसी को फिर वो मोक्ष कहा जाता है कि आप उस प्रक्रिया से ही बाहर निकल जाएं, मुक्त। Where the spirit resides all the time, yet infinity always exists also in each present moment. The prayer asks for an opening to a window of Anant. Prayer, aspirant, वही जो वो लाइन संस्कृत की सूक्ति जो है वो पढ़ रहा है। The prayer asks for an opening to a window of Anant eternity, for us to be led from ahankara, the limited, अब यहां पे देखो, skin encapsulated ego, <laughs> skin encapsulated ego that fears mortality to the immortality that is by nature. तो यहां पे जो प्रेयर करने वाला है, द प्रेयर आस्क फॉर, मतलब प्रार्थना के जो वो तीन हमने सूक्तियां देखी हैं, वो क्या कह, कह रहा है? Opening to a window of Anant eternity, कि भैया अनंत का विंडो ओपन करो हमारे लिए, From us to be led from ahankara, the limited skin encapsulated ego that fears mortality. अहंकार जो है वो फिर मृत्यु से डरता है क्योंकि उसको लगता है कि मैं कुछ हूं, और ये स्किन इनकैप्सुलेटेड ईगो बहुत ही प्यारा है ये, जो आपके इस स्किन में इनकैप्सुलेट करके डाल दिया गया है। To the immortality that is by nature, right. तो इस ट्रांजिशन का की लिए प्रार्थना की जा रही है। That is by nature spacious consciousness, to the immortality that is by nature spacious consciousness. तो वही इस नेचर का पार्ट, आत्मा, परमात्मा का अंश जो कहा जाता है, उसी को कॉस्मिक कॉन्शियसनेस आप कह लीजिए, उसी को नेचर स्पेसियस कॉन्शियसनेस कह लीजिए। यानी जो हमारी कॉन्शियसनेस का रेफरेंस पॉइंट अभी सिर्फ अपनी बॉडी है या वो लिमिटेड है या स्किन कैप्सुलेटेड है, आ, उसको जब आप वाइडर सेंस में देखने लग जाएं, इस ट्रांजिशन की बात यहां पे की जा रही है। The emphasis is on going beyond one's history and autobiography caught in death and dread toward one's essential nature, the indestructible, ever-existing spirit. The Upanishadic prayer is an appeal for transformation, a liberation from the entanglements in the web of time and space to one beyond these, right? अब इसके बारे में मैंने कई बार बात की है कि mind is nothing but the function of time and space. जब से हम पैदा हुए और जहां हम पैदा हुए तभी से इसकी घड़ी चलनी शुरू हुई है। So mind is nothing but the heap of impressions, कुछ और तो है नहीं माइंड हमारा, हीप ऑफ इंप्रेशन, अलग अलग तरह की इंप्रेशंस दिमाग में डिपॉजिट हैं जब से हम पैदा हुए। जैसे किसी की जब याददाश्त चली जाती तो वो कैसा होता है, उसको कुछ पता है। अब लोग परेशान होते हैं ना, वो, वो सदमा मूवी में जब श्रीदेवी नहीं पहचानती हैं कमल हसन के कैरेक्टर को, उनका कैरेक्टर, तो लोगों को कितना बुरा लगता है, अरे यार कितना आदमी ने ध्यान रखा है, पहचान ही नहीं रही है। बट होता है ऐसा, हटा दो सब, डिलीट कर दो, अभी कुछ नहीं है, सब खत्म, एवरीथिंग is gone, slate अब खाली है। लेकिन वो स्लेट भरना कब शुरू हुई थी? जहां पैदा हुए थे। इसीलिए लिखा टाइम एंड स्पेस का फंक्शन होता है ये। लेकिन जब किसी को ये रियलाइज हो जाए कि यार whatever I have in my mind that is nothing but the heap of impression in the reference of time and space, so this will always be limited. और इसीलिए जब आपका जीवन आगे बढ़ता है, आप एक्सप्लोर करते हैं चीजें, तो आपकी सोच समझ में विस्तार होता है। अभी एक स्टूडेंट मिला इसी सिलेक्शन की प्रक्रिया में, जो एएसओ हैं ऑलरेडी और अभी जीएसटी इंस्पेक्टर बने हैं, उनको यूनिफॉर्म का शौक था तो इसलिए वो ट्रांजिशन करेंगे, एएसओ असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर जानते हैं आप। तो उन्होंने ये कहा कि सर जब प्रिपरेशन कर रहे थे ना तो लगता था प्रिपरेशन बड़ा मुश्किल काम है, तो वो प्रक्रिया फिर सीखने के बाद बड़ी आसान हो गई। वही वाला कि वो जो 3000 रैंक से 1900 और फिर 297 पे आए। अब ये लग रहा है कि वो तो कुछ भी नहीं था। अब जब दिल्ली आए हैं, यहाँ रह रहे हैं, तो हमें लग रहा होता है हम तो कुछ भी नहीं है, दुनिया बहुत बड़ी हुई, लेकिन अपने गांव में हम बड़े शेर हैं।
मैं तो सब इंस्पेक्टर भी बना था सर, वो ज्वाइन नहीं किया मैंने, तब भी गांव में हर तरफ चर्चा थी कि इनका बेटा तो सब इंस्पेक्टर है। एक सरकारी नौकरी लग जाए किस तरह का भाव आ जाता है, वो आपके रेफरेंस पॉइंट में थोड़ा बाहर निकल के देखो। तो बेचारा बड़ा हम्बल है, वो सीख रहा है चीजें और कर, करनी है उसको। कहा यहाँ तो सर हमें कोई पूछता नहीं, लेकिन जब तक गांव में थे लगता था कौन सी बड़ी चीज है। तो वही तो है, खुलते हैं हम एक शेल से ब्रेक करके फिर बड़े शेल में जाते हैं, फिर उससे भी बड़े शेल में जाते हैं, और जीवन इसी का नाम है। जहां रुक गए वही वाला स्किन इनकैप्सुलेटेड ईगो, मैं जो हूं मैं हूं भाई, वो वहीं पे काम खराब होता है। आप निकल लिए, बहुत बड़ा है ये पूरा का पूरा सिस्टम। आप जब इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखना शुरू करते हैं कि भैया 7.4 बिलियन की कोई औकात नहीं है, अगर ये शब्द मैं इस्तेमाल कर सकूं तो, जब आप इस पूरे कॉस्मोस के रेफरेंस पॉइंट में देखते हैं, ये धरती के लोग हैं, इतने इतने सारे ग्रह, इतनी सारी गैलेक्सीज, अनंत, चींटी के बराबर औकात नहीं है, बट हमारा देखो ईगो क्या से तगड़ा है। नेचर इसी ईगो को कई बार वाइप आउट करती है, कभी किसी नेचुरल कलामिटी, कभी जलजला, बाढ़, भूकंप, भूस्खलन, जैसे इस साल बहुत ही बुरा रहा हमारे पहाड़ी राज्यों के लिए। देखा आपने वीडियो ना, विजुअल्स, कैसे चार चार मंजिला बिल्डिंग ताश के पत्तों की तरह धाराशाही हो रही है। नेचर को फर्क नहीं पड़ता, वो तो सबको फिर इक्वानिमिटी से देखती है। Equanimity is not the right word for this. Equanimity जब आपका माइंड बड़ा संतुलित हो, एनिम का मतलब माइंड होता है, मतलब इक्वल है उसके लिए सब, सारे प्राणी, जीव, जंतु, न दिखने वाले, आंखों से दिखने वाले सब बराबर हैं। ये हमारी दिक्कत है कि हमने अपने आप को चौड़े में ले लिया, बड़ा बना लिया, बाकी को मान लिया कि हमसे कमतर हैं और हमारे लिए ही है, तो आओ इनका दोहन करें, इनका शोषण करें। तो नेचर थोड़ी थोड़ी देर, देर में सिखाती रहती है, because nature loves symmetry, उसको बैलेंस चाहिए। Anyway, the emphasis is on going beyond one's history and autobiography caught in the death dread toward one's essential nature, the indestructible, ever-existing spirit. The Upanishadic prayer is an appeal for transformation, a liberation from the entanglements in the web of time and space and to one beyond these. कि आप उससे बाहर निकल पाएं। Our existence happens in two dimensions, Sansaric, horizontal in relation to things, people and events, and nirvanic, the vertical. सांसारिक एंड निर्वाणिक, दो टर्म यहाँ पे इस्तेमाल हुआ। निर्वाणिक वर्टिकल, ये हॉरिजॉन्टल। टू डायमेंशंस की बात कर रही है, हॉरिजॉन्टल हो गया जहां पे आप वही इवेंट्स, लोग, चीजें, सामान, इससे, और निर्वाण अचीव कर लिया यानी अपलिफ्टमेंट हो गया। तो सांसारिक में जो भी कुछ कर रहे हो वो मतलब वही है, अलग अलग फॉर्म्स हैं, उसमें ऐसा नहीं कि बहुत कुछ हो गया। बट निर्वाणिक ये है कि हाँ, अब जब वर्टिकल है इसका मतलब आपके चेतना का स्तर अब ऊपर उठ रहा है।
An enlightened state takes cognizance of both realities which are not naturally exclusive but touch each other and are perceived by us in moments of awe. क्या लाइन कहने की कोशिश कर रहा है? The enlightened state takes cognizance, cogna root word है, ठीक है, जिसका मतलब ही ज्ञान होता है। तो enlightened state cognizance of both realities which are not mutually exclusive but touch each other and are perceived by us in moments of awe. वही बात कि जो अद्वैत का मतलब क्या है, जो डुअलिटी से बाहर चला जाए, अद्वैत जो दो नहीं है, यही तो है अद्वैत। लेकिन जो अद्वैत देख पाता है वो डुअलिटी की प्रक्रिया से होके जाता है। जैसे अभी हमने बात करी ना, ये कहता है अच्छा ये कैसे हो गया, उसको पता है कैसे हो गया, वो देख रहा है कैसे हो रहा है ये, तो वो दोनों लेवल देख पाता है। जो गहराई से चीजें देख रहा है वो गहराई तो समझ ही रहा है कि ट्रांजिशन धीरे धीरे नीचे से कैसे इस लेवल पे हुआ है। अब हमारे देश में अभी जब चाहे आप खाने पीने की चीजों में परिवर्तन देखें या फिर से जैसे मिलेट्स का पूरा ईयर मनाया गया, वो बारह श्री अन्न की बात हो रही थी, तो वही तो अन्न खाते थे आज से चालीस साल पहले। गांव में अभी भी उस तरह के अनाज, लेकिन शहरीकरण के नाम पे क्या, अरे मोटा अनाज है। अब उन्हीं बैक टू बेसिक्स वाली बात की उन्हीं की चीजों पे वापस जा रहे हैं। लेकिन ये कैसे डाला गया दिमाग में, नहीं नहीं शहरी हो जाओगे अगर तुम ये खाओगे तो। तो पहले शहरी के नाम पे कचरा कराया। जिस देश में इतने तरह के मिष्ठान हैं, इतने तरह के पेय पदार्थ हैं, उसके हाथ में वो पेप्सी पकड़ा गया या नहीं पकड़ा गया, तो पकड़ा ही जाएंगे वो, आपको लगेगा दिस इज कूल। तो बहुत आसान है गलेबल लोगों को ऑपरेट करना, जो ज्यादातर जनसंख्या है उसको एक ही नजर आ रहा होता है उस समय। तो वही चीज यहां पे लिखी कि एनलाइटेंड स्टेट जो है वो दोनों का कॉग्निजेंस लेना, दोनों रियलिटी का, उसको पता है व्हाट इज असत व्हाट इज सत, और वो देख भी रहा है और आपको लगेगा भी, और ऐसा नहीं कि लोग अलग नजर आते हैं, दे आर वेरी, जिसको मैं इस्तेमाल करता हूं term contemporary intelligence, they have contemporary intelligence. आपको लगेगा मेरे ही जैसा तो है, बट वो अलग है, उसके उसको कुछ पंख वंख नहीं लगे होते बाहर से कि आपको समझ में आ जाएगा कि अच्छा हाँ इसको ये एनलाइटेंड बीइंग है। शायद जब वो बात करे या बोले या लिखे कुछ तो आपको समझ आएगा, वैसे दिखने में आपको सुपर बाहर से कुछ फर्क नहीं नजर आता, क्योंकि वो दोनों की समझ रखता है। These lines of the Upanishad do not imply a pessimistic view, but a holistic one. Be in the world, but know that you are not of the world. अब ऐसा नहीं कि इससे दुखी हो जाओ, पेसिमिस्टिक व्यू पॉइंट नहीं है ये, ये थोड़ी सी अवेयरनेस है, एक होलिस्टिक व्यू पॉइंट है कि इस दुनिया में भी रहो लेकिन इस बात को जानते हुए रहो कि you are not of the world, तुम बस इसी के लिए नहीं हो। और जब उसमें फिर तुम्हें अपने पोटेंशियल का, जो वर्टिकल एनलाइटनमेंट वाली बात हो रही है ना, तभी तो उस पोटेंशियल को रियलाइज कर पाओगे। अब जैसे बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से आने वाले लोग इस दुनिया में लगातार चमत्कार करते रहे हैं, कर रहे हैं और करते रहेंगे भी। तो अगर उन लोगों ने जहां उनकी पैदाइश हुई, जैसे उनके माता पिता रहे, जिस बैकग्राउंड से वो आए, अगर वही उनकी आइडेंटिटी होती और वहां पे वो लिमिट कर लिए होते और उसी हॉरिजॉन्टल में खेल रहे होते कि मेरे बाप दादाओं ने ऐसा जीवन जिया मैं भी ऐसे ही जीऊंगा, तो फिर ये जिंदगी आगे कैसे बढ़ती?
इसका मतलब कि उनका वर्टिकल एनलाइटनमेंट हुआ होगा। और जब वो होता है तो फिर, क्योंकि भाई हम उसी का, ये कॉस्मिक कॉन्शियसनेस का ही मिनिएचर फॉर्म है, छोटा फॉर्म है, तो उस फॉर्म में जितनी तुम हवा पानी दोगे, जितना उस सीड को बड़ा बनाने की कोशिश करोगे, उतना जीवन में आप रियलाइज करते हो। आप देखते नहीं है इतने सारे जो टॉप एंटरप्रेन्योर्स हैं, बहुत सारे तो ऐसे हैं जिनकी फॉर्मल एजुकेशन भी कंप्लीट नहीं है, they are hardly graduate, they are hardly graduates या graduate and they are billionaires. वो दुनिया की समस्याएं सुलझा रहे हैं। हमारे यहाँ बात क्या होगी, अरे बेटा अभी तो ग्रेजुएट हुए हो, पोस्ट ग्रेजुएट कर लो तब कुछ सोचना। वहां स्क्रिप्ट पूरा कर रहे हैं बेहोशी में। अरे सब करते हैं, करो, सब करो, लेकिन अवेयरनेस में करो, सिर्फ करने के लिए मत करो कि लोग कर रहे थे या ऐसा कहा गया तो मैं भी कर लिया। तुम भी एक जीते जागते इंसान हो, जब जिंदा हो कम से कम तब डेड के तरह तो बिहेव ना करो आप। एक बहुत अच्छा पैसेज भी एक बार सीजीएल में आया था, हम करते भी हैं प्रैक्टिस। जिंदगी में सबसे दुखद बात यही कि जब आप जिंदा हैं लेकिन आपका जीवन मुर्दे की तरह चल रहा है, स्क्रिप्टेड है, you are just like a puppet. Actually, the sense of the first and the third lines lies in the second one, the liberation from the misapprehension of the clouded tamasic to seeing through the unclouded lens of Jyoti, the inner light. वही बात है कि इस क्लाउड से बाहर निकलो, ये जो अंधियारा छाया हुआ है, तो फिर तुम्हें वो नजर आता है जो नजर आना चाहिए। Essence of the first and third lines lies in the second line, the liberation from the, वो क्या था वो असतो, तो फर्स्ट एंड थर्ड का तमसो मा ज्योतिर्गमय, वही कह रहा है कि इसका और इसका एसेंस इसी में है, तमस से ज्योति की तरफ आओ, बस जो अंधकार में हो उस अंधकार से बाहर निकल के आओ, तो अपने आप ये इस स्टेट को प्राप्त करोगे आप जिसकी चर्चा यहां पे हो रही है, right. So these lines of the Upanishad do not imply pessimistic. Yes, actually the essence of the first and the third lines lies in the second one, the liberation from the misapprehension of the clouded tamasic to seeing through the unclouded lens of Jyoti, the inner light. So that's all for this session. I hope you must have enjoyed this one. बातें समझ में आई थोड़ी सी, अब समझ आ रहा है आ, कि फिलॉसफी इतनी मुश्किल नहीं है। देखो अब ये तीन लाइनों पे इतनी बात हुई है, इसीलिए जैसे मैं भी अभी कॉम्प्रिहेंशन और वोकैब बैच शुरू हुआ तो पहले दिन के सेशन में आप जा करके देख सकते हैं, मैंने यही बात की थी कि भाई देखो ये छोटी छोटी लाइनें लेकिन इन पे 500 वर्ड का आर्टिकल लिखा जा सकता है। Nothing is noun, everything is a verb, write down a 500 article. तो जब आप रिलेट कर पाओगे कि nothing is noun everything is a verb किस लेवल पे कहा जा रहा है, ये गहराई से आ रहा है या हॉरिजॉन्टल, तो कहोगे ये कौन सी बात है, ये तो बड़ी बेतुकी बात है, you know बचपन से पढ़ा नाउन ये होता है, वर्ब ये होता है, ये कह रहे हैं nothing is noun everything is a verb, ये कैसे हो सकता है? तुम लड़ जाओगे जैसे जाहिलों की लड़ाई होती है, वो चुप नहीं होंगे, शांत नहीं होंगे, और अपने ही ज्ञान की ईगो में रहते रहे, मुझे पता है नाउन क्या होता है, वो नहीं समझ पा रहे कि लाइन कहां से कही जा रही है। तो बात हमेशा किस प्लेन से कही जा रही है। <laughs> किस स्तर से कही जा रही हम वो नहीं पकड़ते। हमारा जो स्तर होता है ना उस बात को वहां से नीचे लेके आते हैं। जैसे अब ये बात ऊंचे स्तर की है, हमारा स्तर नीचे दिमाग का अगर है, सोचने समझने की उतनी क्षमता नहीं है, उस पर किसी ने कभी काम नहीं कराया, जो कराने की कोशिश मैं यहाँ पे थोड़ा कर रहा हूं आपको, तो हम क्या करेंगे, उस ऊंचे स्तर की बात को अपने लेवल पे लाएंगे और उससे खेलेंगे, उससे लड़ेंगे, उससे डिबेट करेंगे। अरे you are playing at a different level, the level, जिस लेवल पे बात कही जा रही वो अलग है। सो, समझ में आ गया डीप टॉपिक सभी को? आज यहीं पे विराम लगाएं क्या? क्वेश्चन आपको होमवर्क दे देता हूं मैं, ठीक है? प्रैक्टिस क्वेश्चंस जो हैं, जो आपको मिलते हैं, टेस्ट एंड प्रैक्टिस, इसको होमवर्क ले लेना। अब इतनी अच्छी बात के बाद फिर वही बच्चों वाली चीजें हैं ना। और पता है जब धीरे धीरे ये लेवल बढ़ना आपकी पढ़ाई पे बहुत फर्क डालता है। अब जैसे होता क्या है <laughs> जैसे मैं अभी उस बच्चे का एग्जाम्पल दे रहा था जिसने कहा कि सर तैयारी से पहले लगता है कि यही चीज़ बहुत मुश्किल है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता, जिंदगी का पता लगता है वहां पहुंचने के बाद। तो वही वाली कहानी है। आपको भी तैयारी में लगता है अच्छा ये तैयारी तो बड़ी मुश्किल है यार, इतना कंपटीशन है, तो ये है तो वो है। एक बार अपना लेवल उठा के देखो, फिर लगेगा यार चीज़ तो बहुत हल्की थी, मैंने फालतू में यहाँ पे टाइम खराब किया, मुझे लगता था बहुत मुश्किल है ये। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो वेरी इजी, बहुत ही आसानी से आप चीज़ें कर सकते हैं। एक बार लेवल उठाइए, जैसे इस बात का एहसास होगा यार सब तो बेसिक चीज़ें वही जो दसवीं तक पढ़ी हैं, बारहवीं तक पढ़ी हैं, उन्हीं में से पूछ रहे हैं ये। दसवीं तक ही ज़्यादा होता है वो इतिहास, भूगोल, विज्ञान, राइट, बारहवीं ले लो थोड़ा सा, और उससे बियॉन्ड तो नहीं है ये जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं। आप आपने छोटी सी चीज़ जो पंद्रह साल सत्रह साल में पढ़ के खत्म करके एग्जाम दे के छोड़ दिया था आपने, वो चीज़ आपके लिए बहुत बड़ी बन जाती है। बस फर्क अप्रोच का है कि वहां शायद सतही था, वो सुपरफिशियल था, फाइव ईयर्स कर लिया, टेन ईयर्स कर लिया, गुरुजी ये बता दो वो बता दो, रट लिया, five years ten years question, पांच नंबर वाले क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब उसी चीज को थोड़ा गहराई से देखना है, क्योंकि भैया कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, स्कूल में आपका कंपटीशन लिमिटेड था या नेशनल लेवल पे कंपटीशन है। अब उसी चीज को समझ लो, समझना तो और जिंदगी में सुकून देता है। रटी हुई चीज हमेशा भूलने का खतरा रहता है, इंसान हैफजर्ड रहता है, बेचैन रहता है। इन तैयारियों में आपको बहुत कुछ पढ़ने, सीखने, जानने, समझने का मौका मिलता है। आप किसी एक तरह के एजुकेशन बैकग्राउंड से आ सकते हैं, आप आर्ट से हैं, साइंस से हैं, कॉमर्स से हैं, इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से हैं। यहाँ पे तो आपको जीएस में सब कुछ पढ़ना है ना, लेकिन अब बिल्कुल नए नजरिए से पढ़ना है। अब क्योंकि अब आप बड़े हो गए, आप समझते हैं चीजें कैसे चलती हैं, तब शायद पेपर पास करने के लिए पढ़ा हो, अब आप उसको रिलेट करने के लिए पढ़ते हैं, तो फिर लगता है जिंदगी में तो इंजॉयमेंट बढ़ गई, मजा आने लग गया, जिस चीज को पहले रटा था आप समझ रहे हैं। तो इट्स ऑल अबाउट पर्सपेक्टिव। जैसे नजरिया बदलोगे ना, आप ही में से वो धुरंधर हैं जो बच्चे एग्जाम्स क्लियर करते हैं। आप ही, आपने भी हो सकता है क्लियर किया हो, जो अभी देख भी रहे हैं, आप में से बहुत सारे लोग जिनके नहीं हुए वो शायद क्लियर भी करेंगे।
एंड फिर उसी पे लिमिट भी नहीं हो जाएंगे अपने आप को, आपको एहसास होगा, लेकिन मेरे बताने से नहीं, आपको वो सारे स्टेप्स लेने पड़ेंगे। आज जब बच्चा वो जॉब कर रहा है तो लग रहा है कि नहीं सर मुझे तो लगता है मुझे, मैंने कुछ खास अचीव नहीं किया, हमें बाहर बड़ा वो किया जाता है, तो वो, लेकिन वो ऐसे कह के नहीं समझ में आएगा, आपको गुजरना पड़ेगा उस पूरी प्रक्रिया से, रेडीमेड में नहीं पता लगने वाला। चलिए, so that's all for this session, thank you very much guys, let's catch up tomorrow, कल मिलते हैं, have a great day. And इसको कंटिन्यू करेंगे जो सेशन, ये जो न्यूज पीसेज हैं, बाकी क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, ये शीट भी मिल जाएगी Telegram चैनल पे, जिसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन में बिल्कुल ऊपर मिलता है पिन किया हुआ, तो वहां पहुंचिए, Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, वहां भी क्वेश्चंस और बहुत सारा ज्ञान अवेलेबल है, वो भी आपको मिलता रहेगा। साथ ही साथ ये पीडीएफ भी वहीं पे आपको मिलती है। बहुत धन्यवाद, thank you.